Hello everyone, this is R K Ranjan and you are watching studymate English Adda. Okay, so दोस्तों आज हम लोग सीखने वाले हैं pronoun का पार्ट सेकंड। ओके, यानी गाइस इससे पहले मैंने आपको pronoun का पार्ट वन बता दिया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप उस वीडियो को भी देख लें, जिससे कि आपको pronoun का सारा कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाए। ओके, और गाइस ये ग्रामर का जो सेक्शन है ये आप सभी स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट है, चाहे आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो या फिर आप CBSE स्कूल में पढ़ रहे हो या फिर बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हो या फिर आईसीएसई बोर्ड के हो, चाहे किसी भी बोर्ड्स के आप स्टूडेंट हो या फिर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, तो उन सारे के लिए ये वीडियो हेल्पफुल होने वाली, जो कि इंग्लिश के जो एग्जाम होते हैं उसमें pronoun से रिलेटेड क्वेश्चन फिक्स है कि आता ही आता है। ओके दोस्तों, इसलिए आप इस वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहें। तो गाइज आज के इस वीडियो में यानी pronoun के पार्ट सेकेंड में हम लोग सीखेंगे personal pronoun के बारे में, यानी personal pronoun के फुल्ली डिटेल को फुल्ली इसको डील करेंगे, अच्छे से डिटेल्स में बताएंगे कि pronoun, personal pronoun क्या होता है, इसका इस्तेमाल कहाँ पे होता है और इसके साथ आर्टिकल लगता है या फिर नहीं लगता है, ये प्लुरल होता है या फिर नहीं होता है, इसके साथ कौन सा वर्ब लगेगा कौन सा वर्ब नहीं लगेगा, इन सारे कॉन्सेप्ट को बताएंगे। और इसका ट्रांसलेशन में किस तरह से इस्तेमाल होता है, इसका कॉमन एरर में क्वेश्चन किस तरह से आता है, इन सारी चीज़ों को इस वीडियो में बताएंगे। ओके सो दोस्तों personal pronoun की पूरी जानकारी पाने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे कि कोई भी वीडियो मिस ना हो। ओके, तो चलिए बिना देरी के उस सेशन की शुरुआत करते हैं। So let's get started. तो चलिए गाइज आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं और सीखते हैं personal pronoun को। क्लियर है? तो गाइज सबसे पहले हेडिंग कर देते हैं, क्या है? personal pronoun. ठीक है, तो देखिए सबसे पहले गाइज personal pronoun, पर्सनल का मतलब क्या होता है, तो पहले मैं आपको इसका हिंदी बता देता हूँ। पर्सनल का मतलब होता है व्यक्तिगत, पर्सनल का मतलब व्यक्तिगत। क्लियर है? चलिए personal pronoun के डेफिनेशन को देखते हैं, इसका डिफाइन क्या होगा। तो मैं आपको यहाँ पे लिख देता हूँ क्या, I, we, you, he, she, it and they are called personal pronoun. Clear हो गया दोस्तों? यानी I, we, you, he, she, it and they को क्या कहते हैं, personal pronoun कहते हैं। यहाँ से क्लियर हो गया। चलिए इसके पीछे एक बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट को मैं आपको बता देता हूँ इस एग्जाम्पल के थ्रू। पहले मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा, फिर इसके बाद इसका जो कॉन्सेप्ट क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। अक्सर इस कॉन्सेप्ट में यानी अक्सर इस तरह के जो सेंटेंस हैं वो बच्चे गलत कर देते हैं। क्लियर है? लेकिन वो मिस्टेक आज के बाद आपसे नहीं होगा, ये मेरा प्रॉमिस है आपसे। तो चलिए पहले मैं आपको एग्जाम्पल लिख देता हूँ। क्या है, कि I, you and he are going to cinema गलत हो गया है, I, you and he is going to cinema ये भी गलत हो गया है, you, he and I going to cinema ये भी गलत हो गया है, you, he and I are going to cinema ये सही हो गया। अब देखिए ये जो चारों एग्जाम्पल मैंने दिया है इसमें ये ऊपर वाले जो तीन हैं वो गलत हो गया, नीचे वाला सही हो गया। क्यों सही हुआ, क्यों गलत हुआ, उसको पहले मैं आपको यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, रूल, फिर इसको कॉन्सेप्ट को समझते हैं। तो इसका रूल कहता है गाइस क्या, if three singular pronouns of different person are used together in a sentence the normal structure is second person plus third person plus first person, यानी क्या है 231 फार्मूला, याद क्या रखना है 231 फार्मूला, यानी टू थ्री फर्स्ट प्लस भी यानी प्लुरल। ये तीनों का यानी गाइस कहने का ये मतलब हुआ क्या कि जब एक से अधिक pronoun का प्रयोग एज ए सब्जेक्ट हो तब वो प्लूरल कहलाता है। एक से अधिक जैसे ही सब्जेक्ट आ गया, जैसे ही एंड I या you and ही या फिर you and I किसी तरह का, या फिर you he and I, इस तरह से कोई भी सेंटेंस में जब pronoun का प्रयोग एक से अधिक हो तब वो प्लूरल का काम करता है और उसके साथ वर्ब प्लूरल लगेगा। क्लियर हो गया? यानी क्या टू प्लस थ्री ये भी सही है, टू प्लस वन ये भी सही है, थ्री प्लस वन ये भी सही है, और इसके साथ हमेशा वर्ब प्लूरल लगता है। अब ये कॉन्सेप्ट क्या है, ऊपर जो मैंने आपको एग्जाम्पल लिखा है उस एग्जाम्पल को आप देखते हैं। तो देखिए ऊपर वाला क्या है कि I, you and he are going to cinema, ये गलत हो गया। क्यों गलत हुआ है, तो इसका रूल कहता है गाइस क्या कि जब कोई सिंगुलर, याद क्या रखना है, सिंगुलर, सिंगुलर यानी क्या, जैसे गाइस क्या फर्स्ट पर्सन क्या होता है आई एंड वी, तो आई हो गया सिंगुलर, वी हो गया प्लूरल। उसी तरह सेकंड पर्सन में you and you, you singular भी होता है प्लूरल भी होता है। उसी तरह थर्ड पर्सन में क्या आता है, ही she it name होता है सिंगुलर और दे होता है प्लूरल। तो हमें सिंगुलर की बात कर रहा है, हम सिंगुलर की बात कर रहे हैं। जब कोई सिंगुलर pronoun, तीन pronoun, क्या एक ही सेंटेंस के अंदर कोई तीन सिंगुलर pronoun का यूज़ हो डिफरेंट पर्सन का, यानी फर्स्ट पर्सन का भी हो, सेकंड पर्सन का, थर्ड पर्सन का, अलग अलग पर्सन का जब सिंगुलर pronoun का इस्तेमाल हो एक ही सेंटेंस में, तब उसका जो स्ट्रक्चर होता है क्या होगा, पहले सेकंड पर्सन लिखेंगे, यानी 231 फार्मूला याद रखना है, पहले सेकंड पर्सन को लिखना है, फिर थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन को, उसके बाद फर्स्ट पर्सन, यानी 231 फार्मूला को इस्तेमाल करना। ऐसा नहीं कि पहले आप फर्स्ट पर्सन लिख देंगे फिर थर्ड पर्सन फिर सेकंड पर्सन, तो ये सेंटेंस गलत हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। और ऐसा कॉमन एरर के क्वेश्चन में आपके एग्जाम में क्वेश्चन जरूर आता है, तो इस तरह के क्वेश्चन को आप गलत कर देते हैं। आप किसी पर्सन को पहले लिख देते हैं, बाद लिख देते हैं, आपको लेना देना नहीं होता, लेकिन वो गलत होगा। आपको याद रखना हमेशा क्या 231 फार्मूला का इस्तेमाल करना, पहले सेकंड पर्सन फिर थर्ड पर्सन फिर फर्स्ट पर्सन।
अब देखिए इसको कैसे याद रखना है, ऐसा कि आप भूल सकते हैं, तो मैं इसके लिए एक लॉजिक आपको देता हूँ। आपको याद क्या रखना है कि मान लेते हैं आप किसी का, किसी के बारे में बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि चलो वो जो है लड़का, क्या सामने वाला नहीं, तुम, तुम क्या हो, अच्छे हो, तुम क्या हो, सही हो, तुम पढ़ने में ठीक हो, यानी किसी तुम को करे, तुम मतलब you second person, यानी किसी को कह रहे हैं क्या, सामने में कोई खड़ा है और कह रहे हैं क्या तुम ठीक हो, तुम अच्छे हो, ठीक है। और फिर कह रहे हैं कि नहीं तुम्हारे साथ साथ जो है वो भी सही है, यानी थर्ड पर्सन जो वहाँ पे मौजूद, मौजूद नहीं है उसके बारे में कह रहे हैं तुम तो ठीक हो और साथ ही साथ वो भी अच्छा है, ठीक है, और उसके बाद मैं भी अच्छा हूँ, साथ साथ मैं भी अच्छा हूँ, यानी पहले तुम्हारे बारे में कहे यानी यू के बारे में, फिर जो वहाँ पे मौजूद नहीं है कोई थर्ड पर्सन, यानी थर्ड पर्सन की बात करें, उसके बाद, और उसके बाद कह रहे हैं कि नहीं साथ साथ मैं भी अच्छा हूँ, तो उसके बाद मैं अपने बात कर रहा हूँ, यानी पहले तुम्हारे बारे में, फिर थर्ड पर्सन के बारे में, फिर अपने बारे में, खुद के बारे में, यानी क्या पहले सेकंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन, फिर फर्स्ट पर्सन के बारे में बात किया जा रहा है। इस तरह से याद रखना है क्या 231 फार्मूला का प्रयोग करना है। तो चलिए एग्जाम्पल पे देखते हैं क्या है। I you and he are going to cinema, ये गलत क्यों हुआ? तो देखिए पहले क्या फर्स्ट पर्सन कर दिया, रूल कहता है 231, पहले सेकंड पर्सन, सेकंड पर्सन पहले यू होता है, यू को सेकंड पर्सन कहते हैं, तो पहले यू होता तो सही होता, लेकिन ये गलत कर दिया इसलिए गलत हुआ, क्योंकि पहले फर्स्ट पर्सन लिख दिया है। क्लियर है। फिर देखिए सेकंड एग्जाम्पल भी गलत क्यों हुआ, पहले फर्स्ट पर्सन का प्रयोग कर दिया आई, इसलिए ये गलत हुआ, क्योंकि रूल कहता है 231 फार्मूला, पहले सेकेंड पर्सन फिर थर्ड फिर फर्स्ट, इसलिए ये गलत हुआ। और देखिए उसके बाद तीसरा एग्जाम्पल क्या है, पहले सेकंड पर्सन लिखा है, ठीक है, उसके बाद ही थर्ड पर्सन लिखा है, ठीक है, उसके बाद फर्स्ट पर्सन लिखा है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या कर दिया है ये, यानी क्या pronoun तो सही तरीके से प्रयोग किया है, लेकिन ये क्या कर दिया, एम का प्रयोग कर दिया, इसलिए ये गलत हुआ। क्योंकि अभी मैंने क्या बताया कि जब एक से अधिक pronoun का प्रयोग हो एज ए सब्जेक्ट तब वो प्लुरल कहलाता है, उसके साथ प्लुरल वर्ब लगेगा, तो यहाँ पे आर लगना चाहिए था, एम के जगह पे क्या आर लगाता तो सही होता, आर नहीं लगाया तो इसलिए ये गलत हो गया है। क्लियर है दोस्तों। चलिए अब आगे देखते हैं, तो आगे क्या कहता है रूल, तो देखिए आगे इसका रूल कहता है क्या, हाँ चौथा एग्जांपल पहले देख लेते हैं क्या है कि you he and I are going to cinema. देखिए ये सही हुआ, क्यों सही हुआ, तो पहले सेकंड पर्सन लिखा है, फिर ही थर्ड पर्सन लिखा है, फिर आई थर्ड पर्सन लिखा है, सॉरी फर्स्ट पर्सन लिखा है, यानी पहले सेकंड पर्सन फिर थर्ड पर्सन फिर फर्स्ट पर्सन और उसके साथ आर लगा दिया है, इसलिए ये सही हो गया। तो you he and I are going to cinema, यानी तुम वह और मैं सिनेमा जा रहा हूँ, इसलिए ये सेंटेंस करेक्ट हो गया। क्लियर है दोस्तों, ये कॉन्सेप्ट आई होप कि आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। इसलिए आपको याद रखना है कि जब किसी भी सेंटेंस में एक से अधिक pronoun का इस्तेमाल करना, वो भी सिंगुलर अलग-अलग पर्सन का, तो आपको 231 फार्मूला लगाना है। क्लियर हो गया। चलिए अब इसका सेकेंड रूल देखते हैं दोस्तों। तो सेकेंड रूल क्या कहता है कि if three pronouns of different person are used together in a sentence but the sense of the sentence is crime, flaw, Confess a guilt, the structure is first person plus second person plus third person, यानी 123 फार्मूला। क्लियर हो गया। यानी अब देखिए गाइस इसी का रूल क्या कहता है, इससे पहले जो रूल क्या कहता था कि 231 फार्मूला, लेकिन 123 फार्मूला भी लग सकता है, लेकिन इसके लिए सेंटेंस का क्या कंडीशन होना चाहिए, क्या जब कोई तीन pronoun का प्रयोग हो एक ही सेंटेंस में सब्जेक्ट के रूप में, लेकिन उस सेंटेंस का जो सेंस हो वो किसी क्राइम को इंडिकेट कर रहा हो या फ्लॉ मतलब दोष, किसी दोष को इंडिकेट कर रहा हो, या फिर कन्फेस अ गिल्ट माने किसी गुनाह का कबूल कर रहा हो, तब उसका स्ट्रक्चर 123 फार्मूला से बनेगा। क्लियर हो गया दोस्तों। यानी क्या आप पहले फर्स्ट पर्सन फिर सेकंड पर्सन लिख सकते हैं, या फिर अगर फर्स्ट पर्सन नहीं है तो second person plus third person लिख सकते हैं, अगर सेकंड पर्सन नहीं है तो पहले फर्स्ट पर्सन फिर थर्ड पर्सन लिख सकते हैं, ये सही होगा। लेकिन आपको ये नहीं करना कि दो पहले थर्ड पर्सन फिर सेकंड पर्सन आप नहीं लिख सकते हैं, या फिर पहले third person plus first person भी नहीं लिख सकते हैं, या फिर पहले second person plus first person ये भी नहीं लिख सकते हैं, यानी उल्टा नहीं लिख सकते हैं। आप पहले फर्स्ट सेकंड थर्ड या सेकंड या थर्ड फर्स्ट या थर्ड ऐसे लिख सकते हैं, लेकिन उल्टा नहीं लिख सकते हैं। क्लियर है। और जैसा कि मैंने आपको बता दिया, जब एक ही सेंटेंस में एज ए सब्जेक्ट एक से अधिक pronoun का प्रयोग किया गया हो तब वो प्लूरल कहलाता है और उसके साथ वर्ब प्लूरल लगेगा। यहाँ तक तो क्लियर हो गया। चलिए अब आपको याद एग्जाम्पल देते हैं, इससे क्लियर करते हैं। क्या है कि I, you and he have completed the work, ये गलत हो गया है। क्यों गलत हुआ आगे मैं आपको बताता हूँ। You, he and I complete, I have completed the work, ये सही हो गया है। I, you and he have done this crime, ये सही हो गया। अब देखिए अभी जस्ट मैंने क्या बताया था कि जब किसी भी सेंटेंस में क्राइम, फ्लो, कन्फेस, गिल्ट इन सब का इस्तेमाल नहीं हो, इन सब का सेंस नहीं दे रहा हो तो 231 फार्मूला लगेगा नॉर्मल में हमेशा। लेकिन जब किसी सेंटेंस से क्राइम, फ्लो, कन्फेस, गिल्ट इसका अगर बोध कर रहा हो सेंटेंस से, किस इसका मीनिंग दे रहा हो, तब वो 123 फार्मूला को फॉलो करेगा। तो I, you and he have completed the work करा कि मैं, तुम और वह इस काम को पूरा किया है। ओके, तो देखिए यहाँ से क्राइम, फ्लो, कन्फेस, गिल्ट ये सब का कहीं का कोई मीनिंग नहीं आ रहा है, ये नॉर्मल सी बात हो रहा है। तो नॉर्मल सेंस में 231 लगना चाहिए, यानी पहले सेकंड फिर थर्ड फिर फर्स्ट, लेकिन ये पहले फर्स्ट सेकंड थर्ड इन 123 लगा दिया, इसलिए गलत हो गया है। क्लियर हो गया। और दूसरा क्यों सही हुआ तो देखिए you, he and I have completed the work, कह रहा है कि तुम, वह और मैंने इस काम को कंप्लीट किया है। ओके, तो देखिए ये नॉर्मल सी बात हो रहा है नॉर्मल सेंस में, तो 231 फार्मूला, तो 231 फार्मूला लगा दिया है, यानी पहले सेकंड पर्सन you लिखा, फिर थर्ड पर्सन ही लिखा, फिर फर्स्ट पर्सन लिखा, तो ये सही हो गया। क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए अब उसके बाद देखिए क्या होता है कि I, you and he have done this crime. देखिए कह रहा है कि मैंने इसका, इस, मैंने इस अपराध को किया है। आई यानी first person, you second person, he third person. एक सौ तेईस फार्मूला लगा है, ये सही हुआ क्योंकि यहाँ क्राइम की बात हो रहा है। जब क्राइम, फ्लॉ माने दोष, कन्फेस गिल्ट, इसकी बात होगा तब एक सौ तेईस फार्मूला, अदरवाइज दो सौ इकतीस फार्मूला हमेशा लगेगा। क्लियर हो गया दोस्तों, आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं रूल नंबर थर्ड। तो रूल नंबर थर्ड क्या कहता है, तो रूल नंबर थर्ड कहता है in the case of plural और mixture of the subject one two three is used. Okay, यानी गाइस रूल कहता है क्या कि जब कोई भी केस में प्लुरल की बात हो रहा है, यानी इससे पहले जो भी मैंने बताया क्या सिंगुलर सब्जेक्ट की बात क्या है, अगर कोई प्लुरल सब्जेक्ट हो, प्लुरल pronoun हो, ओके, तब उसमें एक सौ तेईस का यूज होगा, एक सौ तेईस फार्मूला का इस्तेमाल होगा। अब देखिए जैसे क्या फर्स्ट पर्सन हो गया we, second person you, third person they. Clear है, यानी एक सौ तेईस फार्मूला लगेगा, नहीं एक दो तीन, यानी first person second person third person होगा। लेकिन आपको क्या करना है, पीछे से नहीं चलना, पहले थर्ड पर्सन नहीं लिख सकते हैं, यानी पहले सेकंड पर्सन फिर फर्स्ट पर्सन आप लिख सकते हैं, ओके, या फिर पहले first person second person third person लिख सकते हैं, लेकिन किसी भी हाल में पहले थर्ड पर्सन आप नहीं लिख सकते हैं, ओके, यानी सबसे पहले थर्ड पर्सन नहीं आएगा, पहले सेकंड पर्सन आ सकता है, फर्स्ट पर्सन आ सकता है, लेकिन थर्ड पर्सन शुरू में नहीं आएगा, लास्ट में आ सकता है। क्लियर हो गया। जैसे एग्जांपल लेते हैं क्या है कि we, you and they are coming. देखिए क्या पहले फर्स्ट पर्सन लिखा है, फिर सेकंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन, इसलिए सही हुआ क्योंकि ये सब क्या प्लुरल है, क्या है प्लुरल है। क्लियर हो गया। उसके बाद क्या कहता है कि we, you and he are going to UK, यानी हम, तुम और वह अमेरिका जा रहे हैं। क्लियर है, ये भी सही हो गया। देखिए रूल अभी मैंने बताया था क्या कि जब कोई पर्सन हो, personal pronoun हो और वो सिंगुलर का हो तो दो सौ इकतीस फार्मूला लगेगा, सिंगुलर हो तब, यानी पर्सन में सिंगुलर प्लुरल होता है, यानी आई हुआ फर्स्ट पर्सन, we हुआ सेकंड पर्सन, इस तरह से, ठीक है। तो उसी तरह से गाइस प्लुरल हो तो आप एक सौ तेईस लगा सकते हैं, क्लियर है, एक सौ तेईस लगाना है, लेकिन सिंगुलर है तो दो सौ इकतीस लगाना है। इसी चीज़ आप याद रखें, मैं बार बार दो सौ इकतीस इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से याद रहे। और तीसरा एग्जाम्पल क्या है, you, he and I have done our, your, his, her, their work. तो गाइज इसमें क्या होगा, योर नहीं होगा, हिज नहीं होगा, हर नहीं होगा, दियर नहीं होगा, होगा क्या, आवर होगा। ओके, अब देखिए आप कंफ्यूजन कर रहे होंगे क्या कि यू, ही एंड आई ये प्लुरल है तो प्लुरल दियर लगना चाहिए, पॉजेसिव एडजेक्टिव दियर होना चाहिए, लेकिन फिर भी वो नहीं हुआ, आवर हुआ और सही हुआ। क्यों हुआ, चलिए मैं आपको इसके लिए लिख देता हूँ। क्या सब्जेक्ट और पॉजेसिव दो का कॉलम बनाते हैं, एक सब्जेक्ट का एक पॉजेसिव का। जैसे यू, ही एंड आई तो possessive pronoun our, you and he तो योर, यू एंड आई तो आवर, ही एंड सी तो दियर।
अब इसका रूल क्या कहता है कि जब किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट के रूप में यू, ही एंड आई हो तो उसका पॉजेसिव pronoun, पॉजेसिव एडजेक्टिव यूज करना हो तो आवर करेंगे। क्लियर हो गया। अगर सब्जेक्ट यू एंड ही हो तो पॉजेसिव एडजेक्टिव योर का प्रयोग करेंगे। ठीक है, अगर सब्जेक्ट यू एंड आई हो तब पॉजेसिव एडजेक्टिव आवर का प्रयोग करेंगे। अगर सब्जेक्ट ही एंड सी हो तब पॉजेसिव एडजेक्टिव दियर का प्रयोग करेंगे। ये बहुत ही बेहतरीन सेंटेंस है, आपको याद रखना है ये कॉलम को। क्लियर है दोस्तों? चलिए यहाँ तक तो क्लियर हो गया। अब चलिए guys special use of it देखते हैं। यूज ऑफ इट यानी इट का इस्तेमाल। तो पहला रूल क्या कहता है इट का, कि इट का प्रयोग नाउन के रेपिटेशन, नाउन के रिपीटेशन से बचने के लिए pronoun के रूप में यह, ये, वह, ऐसा के अर्थ में एनिमल्स, छोटा बच्चा जिसका जेंडर स्पष्ट ना हो और नॉन लिविंग थिंग के लिए करते हैं। क्लियर हो गया। यानी इट का जो प्रयोग करता है इन सारे के लिए करते हैं। यानी नाउन का बार बार रिपीट ना हो, एक ही सेंटेंस में नाउन का बार बार प्रयोग नहीं हो, इसलिए उस नाउन के बदले क्या इट का प्रयोग करते हैं। किसके लिए? तो यह, ये, वह, ऐसा के अर्थ में, या फिर एनिमल्स के लिए, या छोटा बच्चा जिसका जेंडर स्पष्ट ना हो, इन सभी के लिए इट का प्रयोग करते हैं। क्लियर हो गया। या फिर नॉन लिविंग। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं क्या कि बच्चा रो रहा है, वह मेरे कमरे में है, तो क्या बनाएंगे? The child is crying, it is in room. ठीक है, देखिए बच्चा रो रहा है तो बच्चा नाउन हो गया, चाइल्ड क्या हुआ नाउन, तो बार बार लिखते क्या बच्चा रो रहा है, बच्चा मेरे कमरे में, तो अच्छा नहीं लगता, इसलिए वो बच्चा के बदले it pronoun का इस्तेमाल किए हैं। क्लियर हो गया। वह का मतलब यहाँ पे इट, क्योंकि हिंदी में देख लिया रूल में क्या मैंने लिख दिया यह, ये, वह, ऐसा के अर्थ में इट का प्रयोग करते हैं, तो वह का अंग्रेजी यहाँ पे क्या होगा, इट होगा। क्लियर हो गया। आगे सेंटेंस जो सब्जेक्ट है उसको देखते हुए इट का प्रयोग करना है। आगे क्या है, जैसे एग्जांपल और लेते हैं कि मेरे पास एक गाय है और यह काली है, तो क्या लिखेंगे, I have a cow it is black. It जो हुआ गाय के लिए आया है। क्लियर है, तो गाय जानवर हो गया, इसलिए इसका यह का अंग्रेजी इट होगा, यहाँ पे दिस नहीं होगा। अगला एग्जाम्पल जैसे मैं इसे आसानी से कर सकता हूँ, तो क्या होगा, I can do it easily, I can do it easily. तो देखिए इट मैंने इसे कर सकता हूँ, नॉन, नॉन लिविंग थिंग की बात कर रहा है, निर्जीव के बात, तो निर्जीव के लिए इट, इसे का अंग्रेजी इट होता है। क्लियर हो गया। फिर आगे एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे ऐसा लगता है कि वह चोर है, तो क्या होगा, ऐसा का देखिए हिंदी में मैंने लिख दिया रूल में, यह, ये, वह, ऐसा के अर्थ में इट का प्रयोग करेंगे, तो लिखेंगे it seems. CIMS का मतलब लगना, ठीक है, सिम का मतलब लगता है और प्रेजेंट का है इसलिए सिंपल प्रेजेंट, इसलिए एस लगा है, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ एस या ई एस लगता है। तो क्या होगा, इट सीम्स दैट, कि मैंने that, it seems that he is a thief, ऐसा लगता है कि वह चोर है। क्लियर हो गया। चलिए अब रूल नंबर सेकंड देखते हैं।
तो रूल नंबर सेकंड क्या कहता है कि मोबाइल पर बात करते समय इट का प्रयोग आप और मैं के अर्थ में करते हैं। यानी क्या, मोबाइल पर जब हम लोग बात करते हैं तो आप, हिंदी में आपका अंग्रेजी क्या है यू लिखते हैं, लेकिन नहीं, जब मोबाइल पर बात कर रहे हो तो आपके लिए इट का प्रयोग करेंगे। क्लियर है? जैसे कि आप कौन हैं, हु इज़ इट, ओके, इन्हें लिखेंगे कि हु आर यू, ऐसा नहीं, गलत होगा। फ़ोन पे जब बात करेंगे तो आपके लिए इट का प्रयोग करेंगे, क्या, हु इज़ इट, आप कौन हैं। या फिर कहेंगे जैसे मैं श्याम बोल रहा हूँ तो क्या लिखेंगे, it is Shyam speaking, it is Shyam speaking. जैसे मैं श्याम हूँ तो इट इज़ श्याम। इस तरह की बातें हम लोग फ़ोन पे बोलते हैं तो आपके लिए इट का प्रयोग करेंगे या मैं के लिए इट का प्रयोग करेंगे। क्लियर हो गया? चलिए अब इसका रूल नंबर थर्ड देखते हैं। तो रूल नंबर थर्ड क्या कहता है, रूल नंबर थर्ड में मैं आपको स्ट्रक्चर लिख देता हूँ, इस स्ट्रक्चर को आपको याद रखना है। It plus is plus subjective case plus who plus has या have plus V three plus other word. Clear हो गया? अगर सेंटेंस प्रेजेंट का है तो इज लिखेंगे और उधर हैज या हैव लिखेंगे। अगर सेंटेंस पास्ट का है तो वाज लिखेंगे और वो हैज हैव के जगह पे हैड लिखेंगे। क्लियर हो गया? चलिए जैसे एग्जाम्पल कि it is I who have done their work, यानी यह मैं हूँ जिसने काम को किया है, इस काम को किया है। ओके, अब देखिए यहाँ पे हु का प्रयोग कौन नहीं होगा, हु का प्रयोग कौन तभी होगा जब सेंटेंस के लास्ट में क्वेश्चन मार्क हो, जब वो एंट्रोगेटिव की तरह यूज हो तब। यहाँ पे ये क्या, ये pronoun की तरह यूज हो रहा है। हु जो है, सॉरी यहाँ हु जो है एक कंजक्शन का काम कर रहा है। आगे मैं आपको बताऊंगा रिलेटिव pronoun जिसको कहते हैं, ठीक है। फिलहाल अभी आपको याद रखना इस हु का मीनिंग कौन नहीं होगा, हु का मीनिंग होगा यहाँ पे जो या जिन्होंने या जिसने। क्लियर है? यानी इट इज़ आई, यह मैं हूँ जिन्होंने या फिर जो इस काम को किया है। क्लियर हो गया? दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे it was Ram who had done their crime. Clear हो गया? इसका मतलब हुआ क्या, यह राम है जिन्होंने इस क्राइम को किया है। क्लियर हो गया दोस्तों? चलिए अब इसका रूल नंबर नेक्स्ट देखते हैं। तो रूल नंबर फोर क्या कहता है कि it plus is oblique was plus time, hour, month, year, natural event, season, natural disaster, incident, accident, animal, small insects, babies etcetera. Okay, यानी गाइस रूल कहता है क्या कि इट के बाद अगर है है तो इज, था थे थी है तो वाज का प्रयोग करना, प्लस जो चीज़ दिया रहेगा उसका अंग्रेजी आपको लिखना। अगर टाइम है तो टाइम, आवर है तो आवर, मंथ है तो मंथ, ईयर है तो ईयर, नेचुरल इवेंट यानी कोई प्राकृतिक दुर्घटना है, घटना है वो, या फिर सीजन या फिर नेचुरल डिजास्टर यानी क्या प्राकृतिक आपदा है वो लिखना, या फिर इंसिडेंट लिखना है, एक्सीडेंट लिखना, एनिमल्स या फिर स्मॉल इंसेक्ट्स, बेबी, इस सभी का नाम लिखना है। क्लियर हो गया? अब देखिए यहाँ तक तो क्लियर हो गया।
इसके लिए टाइम, टाइम के लिए आपको याद रखना गाइज, क्या घड़ी में जो आप लोग समय बताते हैं कि कितना बजा तो उसको इंग्लिश में कैसे बोलते हैं या फिर कैसे बोलना है, तो उसके लिए मैं आपको कुछ टॉपिक्स बता देता हूँ, यहाँ पॉइंट्स बता देता हूँ। आपको कुछ याद रखना है क्या कि क्वार्टर पास्ट को बोलते हैं सवा, हाफ पास्ट को बोलते हैं साढ़े, क्वार्टर टू को बोलते हैं पौने, ओके। और पास्ट का मतलब होता है बजकर, टू का मतलब होता है कम या बाकी। यहाँ तक क्लियर हो गया। इस वर्ड मीनिंग के तौर पे इसे याद रखना है। इसे क्या करना, वर्ड मीनिंग के तौर पे आपको याद रखना, जिससे कि आप जब क्लॉक टाइम बोलेंगे, घड़ी का समय बोलेंगे तो आप इंग्लिश में बोल सकते हैं। क्लियर हो गया इसी की सहायता से। नोट में मैं आपको लिख देता हूँ क्या, यदि टाइम फाइव का मल्टीपल हो तो मिनट शब्द का यूज़ नहीं करते हैं। और उसके बाद क्या है सेकेंड नंबर नोट में कि और यदि टाइम फाइव का मल्टीपल ना हो तो मिनट शब्द का यूज़ करते हैं। क्लियर हो गया। अब इसका स्ट्रक्चर होगा कि it plus is oblique was plus time, time का मतलब मिनट प्लस आवर। क्लियर हो गया। यानी था थे थी है तो वाज वेर का वाज का प्रयोग करना है, चूंकि इट के साथ हमेशा वाज लगता है, वेर का तो सवाल ही नहीं है। अगर है हूँ हो लिखा है तो इट के साथ इज़ का प्रयोग करते हैं, इस स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए। क्लियर है। यानी जब फाइव का मल्टीपल का कोई मिनट हो तो उसमें मिनट शब्द नहीं करते हैं प्रयोग में, ठीक है। अगर पाँच का मल्टीपल नहीं हो तब मिनट शब्द का प्रयोग करते हैं। यानी पाँच का मल्टीपल जैसे पाँच, दस, पंद्रह, पच्चीस, तीस ऐसे करके, यानी जो पाँच से कट जाए, जिसमें पाँच से भाग लग जाए उसको पाँच का मल्टीपल बोलते हैं और उसमें मिनट शब्द का यूज़ नहीं करेंगे। और जो पाँच से नहीं कटने वाला मिनट होगा उसमें क्या करेंगे, मिनट शब्द का यूज़ करेंगे। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं और क्लियर करते हैं इस स्ट्रक्चर से। क्या कि जैसे पाँच बजकर सात मिनट हुआ है तो इसको कैसे बनाएंगे, तो it is seven minutes past five. Okay, बजकर का मतलब पास्ट मैंने वर्ड मीनिंग में बता दिया। अब देखिए यहाँ पे क्या है, इट इज सब में प्रयोग करना है, इट इज सब में, अगर है, है तो इज, था है तो वाज, यानी इट का प्रयोग सभी में करना है। तो इट इज सेवन मिनट्स, यानी टाइम के जगह पे मिनट यूज़ करना है। कितना है, सेवन मिनट, तो लिखेंगे सेवन मिनट्स पास्ट फाइव, जितना बचकर रहेगा वो लिख देना। यहाँ मिनट्स वर्ड का इस्तेमाल इसलिए हुआ क्योंकि सात, सात क्या है, पाँच का मल्टीपल नहीं है, इसलिए यहाँ मिनट वर्ड का प्रयोग किया गया है। दूसरा एग्जाम्पल, जैसे पाँच बजने में पाँच मिनट बाकी है तो क्या लिखेंगे, it is five to five, to का मतलब कम या बाकी, तो it is five to five. Five minute क्यों नहीं लिखे, क्योंकि मिनट पाँच जो है पाँच का मल्टीपल है, पाँच पाँच से कट जाएगा, इसलिए मिनट वर्ड का इस्तेमाल नहीं हुआ। अगला जैसे सवा पाँच बजा है तो क्या लिखेंगे, it is quarter past five, it is quarter past five. अगला है साढ़े पाँच बजा है, it is half past five. पाँच बजने में तीन मिनट बाकी है, it is three minute to five. पाँच बजकर बीस मिनट हुआ है, तो it is twenty past five, अभी अभी पाँच बजा है। It is just five. आज शुक्रवार है। It is Friday today. पाँच बजने ही वाला है, पाँच बजने ही वाला है। It is about to five, पाँच के आसपास है। It is around five. सोमवार का दिन था। It was Monday. जोरों की बारिश हो रही थी। It was raining heavily. अंधेरी रात थी। It was dark night. बिजली चमक रही थी। It was lightning. Clear है दोस्तों? इस तरह से ढेरों एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं जिसमें कि इट का प्रयोग कर सकते हैं। ओके, चलिए यहाँ तक तो क्लियर हो गया। आई होप कि दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। क्लियर है?
तो देखा गाइज आपने कि आज का जो personal pronoun का जो कॉन्सेप्ट था कितना बेहतरीन था और कितने बेहतरीन तरीके से मैंने आपको बताया। ओके सो गाइज ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिएगा जिससे कि कोई भी वीडियो मिस ना हो। ओके और गाइज आप आज के सेशन में ज़रूर कमेंट भी कमेंट कीजिएगा कमेंट सेक्शन में कि आज का क्लास आपको कैसा लगा, और ऐसे ही कंटिन्यू वीडियोस को देखते रहिए, आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए। ओके सो गाइज चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वाले क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।